हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्वस्थ धरा तो खेत हरा निबंध के बारे में। दोस्तों, भूमि हमारे जीवन का आधार है। इसकी उर्वरता और स्वास्थ्य न केवल कृषि उत्पादन को बढ़ाते हैं, बल्कि मानव जीवन के अस्तित्व के लिए भी अत्यंत आवश्यक हैं। स्वस्थ धरा तो खेत हरा, यह कहावत हमें यह संदेश देती है कि यदि हमारी धरती स्वस्थ होगी तो हमारे खेत भी हरे भरे होंगे और समृद्धि का संचार होगा। यह न केवल एक कृषि आधारित विचार है, बल्कि पर्यावरण संरक्षण, जैव विविधता और सतत विकास का भी आधार है। मिट्टी की उर्वरता और कृषि। मिट्टी की उर्वरता कृषि उत्पादन के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक है। उर्वर मिट्टी में पौधों को आवश्यक पोषक तत्व, पानी और वायुमंडलीय गैसें प्राप्त होती हैं। यदि मिट्टी बंजर हो जाए तो फसलें भी कमजोर हो जाती हैं। इसलिए हमें मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए जैविक खाद, फसल चक्र और जैविक कीटनाशकों का उपयोग करना चाहिए। रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के अत्यधिक उपयोग से मिट्टी की गुणवत्ता खराब होती है और दीर्घकालिक रूप से कृषि पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। पर्यावरण संरक्षण और हरित क्रांति। पर्यावरण और कृषि के बीच गहरा संबंध है। यदि पर्यावरण प्रदूषित होगा तो मिट्टी भी प्रदूषित होगी और इससे फसलों की गुणवत्ता प्रभावित होगी। हरित क्रांति ने कृषि उत्पादन को बढ़ावा दिया, लेकिन इसके साथ रासायनिक उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग से भूमि की उर्वरता पर भी असर पड़ा। आज हमें एक नई हरित क्रांति की आवश्यकता है, जो जैविक खेती, जल संरक्षण और पर्यावरण संरक्षण आधारित हो। जलवायु परिवर्तन का प्रभाव। जलवायु परिवर्तन ने खेती पर प्रतिकूल प्रभाव डाला है। अनियमित वर्षा, सूखा, बाढ़ और तापमान में वृद्धि से फसल उत्पादन प्रभावित हो रहा है। यदि हम धरती को स्वस्थ नहीं रखेंगे तो यह समस्या और गंभीर हो जाएगी। वृक्षारोपण, जल संरक्षण और मिट्टी का संरक्षण जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए आवश्यक हैं। जैविक खेती की भूमिका। जैविक खेती न केवल मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाती है, बल्कि पर्यावरण को भी सुरक्षित रखती है। यह रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर जैविक खादों, हरी खाद और प्राकृतिक कीटनाशकों का उपयोग करती है, जिससे मिट्टी की गुणवत्ता और फसल उत्पादन दोनों में सुधार होता है। भारत सरकार भी किसानों को जैविक खेती अपनाने के लिए प्रेरित कर रही है। निष्कर्ष।
Swasth Dhara Toh Khet Hara केवल एक नारा नहीं, बल्कि एक जिम्मेदारी है जो प्रत्येक किसान, नागरिक और सरकार पर है। हमें अपनी धरती को स्वस्थ रखने के लिए सामूहिक प्रयास करने होंगे। पर्यावरण संरक्षण, जैविक खेती और सतत कृषि पद्धतियों को अपनाकर हम अपनी धरती को हरा भरा और उर्वर बनाए रख सकते हैं। यदि हम इस दिशा में ठोस कदम उठाएंगे, तो न केवल हमारे खेत हरे भरे होंगे, बल्कि आने वाली पीढ़ियों के लिए एक सुरक्षित और समृद्ध भविष्य का निर्माण भी होगा।